दोस्तों, उत्तराखंड मेडिकल सर्विस सिलेक्शन बोर्ड द्वारा आयोजित परीक्षा दिनांक चार जुलाई को 200 प्रश्न का प्रश्न क्वेश्चन पेपर था और इसमें 100 प्रश्न का हम ऑलरेडी देख चुके हैं नर्सिंग वाला पोर्शन। और अब जो नेक्स्ट पोर्शन हम देखने जा रहे हैं ये है 100 प्रश्नों का जो कि पार्ट बी है। इसमें आपको general Hindi, general science, general knowledge और उत्तराखंड जीके के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो ये सौ प्रश्नों का सेट है। तो आइए हम इसको स्टार्ट कर लेते हैं, देखते हैं कि क्वेश्चन कैसे आया है। और ये जो एग्ज़ाम, ये जो पैटर्न है, इसी पैटर्न पर आपको जो है उत्तराखंड स्टाफ नर्स यानी उत्तराखंड उपचारिका भर्ती जो होने वाली है उसका एग्ज़ाम, उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। तो इसको आप ध्यानपूर्वक देखिए और इस पैटर्न को समझने की कोशिश कीजिए कि किस तरह के क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन 101 क्वेश्चन है, रा, रामू जो बड़ा अच्छा खिलाड़ी है, कल उसकी टांग टूट गई। इस वाक्य में उचित विराम का प्रयोग करें। तो विराम चिन्ह के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। और इसका ऑप्शन देखिए, अल्प विराम का ये है, इसके कभी-कभी अल्प विराम का कौन सा साइन है ये भी पूछ लेता है, तो ये सारे साइन भी आपके माइंड में याद होने चाहिए। तो यहाँ पर देख लेते हैं इसका, इसका जो आंसर होगा अल्प विराम, कॉमा लगेगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। 102, जंगम का विलोम शब्द क्या है? जंगम का विलोम शब्द क्या है भाई? आप अगम, दुर्गम, स्थावर, चंचल। तो 102 का क्या आंसर हो जाएगा? 102 का हो जाएगा स्थावर। ठीक है, इसका विलोम होता है स्थावर। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंगल का पर्यायवाची क्या है? जंगल का पर्यायवाची प्रमोद, विश्वानती, कांतार, दीव। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये है ऑप्शन नंबर सी, कांतार होता है। ठीक है, आपको पर्यायवाची विलोम शब्द आपको अपने उत्तराखंड स्टाफ नर्सिंग भर्ती के लिए भी पढ़ने हैं, तो ये टॉपिक आपको अच्छे से याद होना चाहिए। एक सौ चार क्वेश्चन है, इनमें से एक शब्द मछली का पर्यायवाची नहीं है। मत्स्य भी होता है पर्यायवाची, मीन होता है, सफरी या जलोदर। तो इसका सही उत्तर क्या है? सभी को आता होगा इसका, मछली का जो है 104 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जलोदर नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 105, अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद क्या है? संधि भी आपको आनी चाहिए, संधि विच्छेद, संधि के प्रकार। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन इससे बनते हैं। डेफिनेट श्योर शॉर्ट टॉपिक्स हैं, इसको आपको मतलब बाय हार्ट लर्न होना चाहिए इसके कॉन्सेप्ट। ठीक है, तभी जाके ये क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, अनुधन ऐषण। ठीक है, अन्वेषण। ठीक है, उ धन ए बराबर ए बनता है तो क्या होता है, कौन सी संधि होती है? तो ये वृद्धि संधि हो जाएगी। ठीक है, 106 का उच्चारण का शुद्ध संधि विच्छेद क्या है? उत धन चारण हो जाएगा, उ नीचे तो हलंत लगेगा तो ये हो जाएगा 106 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 107, बहुत ईजी हिंदी आई है। राजपुत्र में कौन सा समास है? समास है, ठीक है, समास की टॉपिक आता है क्वेश्चन इससे, तो राजपुत्र में हो जाएगा तत्पुरुष, राजा का पुत्र, ठीक है, तत्पुरुष हो जाएगा। द्विगु कौन सा होता है? जिसमें संख्यावाची होता है। द्वंद्व क्या होता है? जिसमें जैसे माता डैश पिता वाले, ठीक है। कर्मधारय क्या होता है? जिसमें कमल नयन, कमल के समान है जो नयन, ठीक है, इस टाइप से, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है 108वां, देखिए जय पराजय में कौन सा समास है? तो जय डैश पराजय, तो अभी मैंने डिस्कस करा था माता डैश पिता, तो उस हिसाब से क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा द्विगु समास, 108 का ना, सॉरी द्वंद्व समास, द्विगु मतलब संख्यावाची, ठीक है। 109, ओ का उच्चारण स्थल क्या है? तो ओ बोलोगे जैसे आप तो दंत से बोल रहे हो, मूर्धन्य, तालु, का, कांठ, ओष्ठ, किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा 109 का, 109 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कंठ और ओष्ठ दोनों का इसमें वो हो रहा है, ठीक है। 110 का देखिए, गौरव तुम बैठ कर पढ़ो किस प्रकार का वाक्य है? बैठ कर पढ़ो उसको क्या कह रहा है वो? विधानवाचक है, प्रश्नवाचक है, आज्ञा है, तो ये है एक आज्ञावाचक वाक्य। तो 110 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 111 कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? मित्र, सूचना, उपहार, अध्याय। तो स्त्रीलिंग की पहचान और पुल्लिंग की पहचान करना भी आपको आना चाहिए, तो इसका हो जाएगा सूचना, ठीक है। मुझे सूचना चाहिए, मुझे सूचना चाहिए नहीं होता ना, या तो इस तरीके से आप इसको एग्जाम्पल से हल कर सकते हो, बहुत इजी क्वेश्चन है। एक सौ बारहवां क्वेश्चन, मैं काम से जा रहा हूँ वाक्य में से का कारक कौन सा है? तो संप्रदान, करण, अपादान, अधिकरण। तो 112 का जो उत्तर हो जाएगा करण से, कर्ता नहीं कर्म को करण से होता है। तो कारक चिन्हों पर भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। ये टॉपिक्स भी आपको कवर होने चाहिए, इनके प्रैक्टिस भी आपने करनी है। Topic concept clear plus practice also. एक सौ तेरहवां क्वेश्चन है, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है शत्रु होना, दरियादिली होना, अनुभवी होना, अकारण प्रिय होना। तो एक सौ तेरहवें का उत्तर क्या है इसमें? एक सौ तेरहवें का उत्तर है अकारण प्रिय होना, ठीक है। नाक के अंदर बाल होना मतलब अकारण प्रिय होना, ठीक है। एक सौ चौदहवें का है, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? शुद्ध अशुद्ध पर भी क्वेश्चन आते हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये आप हिंदी का जितना ज़्यादा उपयोग करोगे तभी आपको क्लियर हो पाएगा, ठीक है। अधिशासी पहला वाला उत्तर सही है, ए ऑप्शन। एक सौ पंद्रहवें का शुद्ध शब्द का चयन करें, शुद्ध शब्द कौन सा है इसमें से, इसमें चयन करना है आपने, तो प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा इस टाइप से है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रतिस्पर्धा ऐसे लिखते हैं, ठीक है। एक सौ सोलहवें का क्या है, शुद्ध शब्द का चयन करें, फिर से एक क्वेश्चन इसी पर बना है, तीन प्रश्न आगे लगातार इसी पर वर्तनी पर, तो प्रतिद्वंदिता ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अब ये कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन है, वैसे रीजनिंग तो आपकी स्टाफ नर्सिंग भर्ती में नहीं आएगी, लेकिन फिर भी हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। UKMSSB board का परीक्षा ये उनके द्वारा बनाया गया था।
तो भले ही अभी UBTR करा रहा है लेकिन पैटर्न तो एक ही है ना, उत्तराखंड का एग्ज़ाम है तो वैसी पैटर्न पर लगभग लगभग सिमिलर बनेगा, ठीक है, क्योंकि दोनों का ग्रेड पे भी सेम है, आपका ट्यूटर का और उपचारी का, दोनों स्टाफ नर्स का ग्रेड पे एक ही है, ठीक है। तो लगभग लगभग पेपर सेटर वही होता है लगभग लगभग, ऐसा नहीं है उसका दिमाग कुछ हट के कर लेगा, ठीक है, लगभग लगभग एक ही जैसा थिंकिंग रहती है, थोड़ा सा डिफरेंसेस हो सकते हैं लेकिन उतना ज़्यादा नहीं होगा। 121 का देखिए, 121 का क्या है, ए इज़ फादर ऑफ, ये तो इस टाइप से आपको ये आप एरो डायग्राम से इसको कर सकते हैं, ठीक है, एरो डायग्राम से इसको बना के हल कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर जो है 121 का सी है। आप रीजनिंग आपको आनी चाहिए वैसे, ये इससे आपकी जो है मेंटल एबिलिटी और आईक्यू लेवल ठीक ठाक रहता है, ठीक है, और ग्रेस्पिंग पावर भी बढ़ती है। 122 का ये डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है, south east direction becomes north, तो अगर साउथ ईस्ट को नॉर्थ कर देते हैं तो कितना उसमें, तो वेस्ट को क्या कहलाएगा ये पूछ रहा है। तो ये आप कर सकते हैं, जैसे नॉर्मली हम ये करते हैं नॉर्थ ईस्ट वेस्ट और साउथ है, तो अब ये ये बीच में ये होते हैं नॉर्थ, तो इसको अगर हम ये मान लें नॉर्थ मान लें तो ये कितना 45 डिग्री से वो हो रहा है, खिसक रहा है, तो ये उस ढंग से आप इसको लॉजिक लगा के कर सकते हैं। बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो इसको सही उत्तर जो है वो है साउथ ईस्ट, ठीक है। एक सौ बाईसवां प्रश्न हो गया। एक सौ तेईसवां ये M N T R E D है, ये हाइट है तो वो इससे टॉलर है, ये वो, तो ये अरेंजमेंट वाला क्वेश्चन है, इसको भी आप पढ़ के आराम से इसको कर सकते हैं सॉल्व। तो ये बी ऑप्शन इसका सही उत्तर है। 124 का भी वही है, ये एक सीटिंग अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन है। एक रो में बैठे हैं तो ये उसका नेबर है, ये उसका नेबर है, तो ये इन दोनों के बीच में या इन दोनों के बीच में कौन सा मेंबर है, इस टाइप से सवाल है। तो ये प्रैक्टिस जब आप करोगे तब आपको आएंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर ये है 124 का ए क्वेश्चन, ए आंसर सही है इसका। 125 का क्या है, ये भी एक वो है, ये प्राइस ऑफ कमोडिटी अगर फर्स्ट इंक्रीज होती है 20% और उसके बाद 10%, तो टोटल नेट प्राइस कितना इंक्रीज हुआ। तो माना कोई प्राइस है 100, ठीक है, 100 पर 20% हो गया तो 120 हो गया। अब 120 पर भी फिर 10 हो गया तो 10 यानी 12 और बढ़ गया, यानी 132 हो गया, तो टोटल 100 का कितना हो गया 132, यानी माइनस कीजिए तो 32% ऑप्शन नंबर सी आंसर आ जाएगा, ठीक है। परसेंटेज थोड़ा मैथमेटिकल है, और जिसकी मैथ्स अच्छी होगी वो तो बना ही लेगा इसको, ठीक है। तो कुल मिला के ये कहने का मतलब है पेपर वन अगर आपका अच्छा नहीं गया पार्ट वन, तो पार्ट बी से आप मेरिट बना सकते हैं, अपने नंबर ला सकते हैं। वही Uttarakhand UBTR staff nurse की भर्ती में भी होने वाला है, जिन क्योंकि ऑलमोस्ट सभी की नर्सिंग का लगभग बराबर नंबर आएंगे, ज़्यादा अंतर नहीं होगा, 5-10 अंतर होगा, लेकिन जो मेन मेरिट बनाने वाला है वो पार्ट बी है। तो इसलिए पार्ट बी के लिए मेहनत कीजिए अभी से। हिंदी व्याकरण 30 नंबर का है, उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। जनरल नॉलेज है उस पर फोकस कीजिए, जो 15 नंबर के टॉपिक हैं उन पर फोकस कीजिए, वहाँ से आप नंबर ला के और अपना चांस बढ़ा सकते हैं, ठीक है। एक सौ छब्बीसवां जो है, अगर ये दो थर्ड अगर इससे चलते हैं, उस वो उससे चलता है तो ना किससे चलेगा, इस टाइप से प्रश्न है। तो ये, ये इसका बी ऑप्शन है thirty three point three three, इसको आप हल कर सकते हैं, ठीक है। अब साथ एक सौ सत्ताईसवां क्वेश्चन है, अगर एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे कैलेंडर बेस्ड क्वेश्चन है तो ये आपके वैसे U K triple U B T U B T R में नहीं है, लेकिन ये इसमें दे रखा है, ठीक है। अगर ये यू के यू एम के U M S S B board जो आपका ये पेपर कराता है स्टाफ नर्स का, तो इसी पैटर्न पर आता है। लेकिन हम ये आपको प्रैक्टिस के लिए आपको एक जिन लोगों ने पेपर दिया है उनके लिए ये सॉल्व करा रहे हैं, तो देख लीजिए इसको। एक सौ सत्ताईस का बी ऑप्शन है, ठीक है, मंडे होगा उस दिन, ठीक है, ये आप कर सकते हैं आसानी से। ये लीप ईयर वाला उसमें कुछ फॉर्मूला लगता है। एक सौ अट्ठाईस का Pauna dance is associated with which tribe, तो पौना डांस कौन सी ट्राइब करती है, उत्तराखंड से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, ये आपके स्टाफ नर्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो इसको नोट कर लीजिए। तो भोटिया जनजाति में होती है। एक सौ उनतीसवा देखिए, as per Hindu sacred text the Kumaon region of Uttarakhand is, Kumaon को क्या बोलते हैं, केदारखंड कहते हैं या मानस खंड कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं मानस खंड। सबसे इजी क्वेश्चन है। और केदारखंड किसको कहते हैं, गढ़वाल को, ठीक है, गढ़वाल को बोलते हैं, ठीक है। ये दोनों ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। एक सौ तीसवा क्वेश्चन है, who is the founder of Maiti one thirty Maiti movement के कौन है, तो सबको पता है मैती मूवमेंट किसने करा था, इसमें किया था कल्याण सिंह रावत ने करा था, ठीक है। और कब किया था ये भी याद होना चाहिए, ठीक है, नाइनटीन नाइन्टीज़ में करा था शायद, मुझे अभी डेट याद नहीं आ रही, लेकिन आप देख लीजिएगा cross check. One thirty one the Delhi Badrinath highway को कौन से हाईवे से जाना जाता है, एन एच कौन सा है, वन थर्टी वन का हो जाएगा N H four fifty eight is Delhi Badrinath highway, ठीक है। ये नेशनल इंपॉर्टेंस के भी क्वेश्चन इसमें। एक सौ बत्तीस कुली बेगार मूवमेंट कब इनिशिएट हुआ था, कुली बेगार मूवमेंट सरयू नदी के किनारे जब ये, ये कुली बेगार ये अंग्रेज़ों के टाइम पर एक बहुत कुप्रथा थी, तो इसके लिए जो जितने भी यहाँ पर आंदोलन चलाया गया था बद्रीदत्त पांडे द्वारा, तो उसने क्या करा था कि सारे जितने भी इनके सरकारी जो कागज़ वगैरह होते हैं उनको सरयू नदी में बहा दिया गया। तो कौन सी डेट थी वो और कौन सा ईयर था, उन्नीस सौ इक्कीस था, आपको पता है, लेकिन डेट आपको कंफ्यूज करेगी इसमें, तो डेट इसका सही उत्तर जो है एक सौ बत्तीस का है, ऑप्शन नंबर बी, चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को मान, मानते हैं, ठीक है, कुली बेगार दिवस उत्तराखंड के इतिहास का क्वेश्चन है ये। वरुणावत, वरुणावत पर्वत कहाँ पर है, कौन से जिले में वरुणावत आपको पता है उत्तरकाशी में है। उत्तरकाशी जो जिला है उसी के वरुणावत पर्वत पर भी बस वो मतलब उसके छत्र छाया में बसा हुआ है, ठीक है। एक सौ चौंतीसवां क्वेश्चन है, important pass in Kailash Mansarovar, Kailash Mansarovar में कौन सा पास पड़ता है, तो आपको पता होना चाहिए कैलाश मानसरोवर में जितने जितने पड़ाव आते हैं, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट उसमें पड़ते हैं, तो लिपुलेख पास पड़ता है, ठीक है, ये पिथौरागढ़ और उसके बीच में है, तिब्बत के बीच में। एक सौ पच्चीस, एक सौ पैंतीस का देखिए उदय शंकर जो है नाट्य अकादमी, ये सीधे सीधे आपके परीक्षा वाणी से उठाए गए हैं, तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप एक बार परीक्षा वाणी को डिट्टो आप याद होनी चाहिए, तभी जाके आप ये ओ बी टी आर जब नर्सिंग का पेपर देने जाएंगे आपको कॉन्फिडेंस महसूस होगा। और बाकी कोई बुक मत देखिए, परीक्षा वाणी जरूर देखिए उत्तराखंड के लिए, ठीक है। तो एक सौ पैंतीस का अल्मोड़ा हो जाएगा, उदय शंकर नाट्य अकादमी। एक सौ छत्तीस सल्ट ब्लॉक कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी बहुत ईजी क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में है, सबको पता है सल्ट ब्लॉक। और कितने ब्लॉक हैं यहाँ पर उत्तराखंड में ये भी पता होना चाहिए, नंबर ऑफ ब्लॉक्स, ठीक है।
कितने ज़िले हैं, कितने मंडल हैं, ठीक है, कौन सा पद कौन से उसका है, करंट से भी पूछ सकता है सवाल। एक सौ सैंतीसवां देखिए, एक सौ सैंतीसवां का है उत्तराखंड में municipal following not municipal नगर निगम कौन सा नहीं है? हरिद्वार है, काशीपुर भी है, रुड़की भी है, तो नैनीताल नहीं है। नैनीताल क्या है? नगर पालिका है, ठीक है। और नगर निगम का क्या क्राइटेरिया होता है ये भी पता होना चाहिए, इतनी से ऊपर की पॉपुलेशन होनी चाहिए, कितने लाख की पॉपुलेशन होनी चाहिए तब जाके होता है, ठीक है। नाउ एक पाँच लाख से ऊपर होती है। एक सौ अड़तीस जौलजीबी कहाँ होता है? जौलजीबी आपको पता है पिथौरागढ़, जौलजीबी नदी वहाँ है तो वहाँ पर होता है। और जौलजीबी का मेला जब कब लगता है ये भी पूछ सकता है, चौदह नवंबर को लगता है, ठीक है। और एक महीने तक लगता है, वन मंथ तक लगता है, ये भी पूछ सकता है। माइनर सी माइनर डिटेल पूछ सकता है। वन थर्टी नाइन का देखिए, who is the speaker of interim legislative assembly, कौन है? नित्यानंद स्वामी, भगत सिंह कोश्यारी, प्रकाश पंत, गोविंद सिंह गुंजवाल। तो कौन है? एक सौ वन थर्टी नाइन का आंसर ये करंट से है, वन थर्टी का प्रकाश पंत था, जो फर्स्ट जो हमारी जो उत्तराखंड का जब गठन हुआ था तो प्रकाश पंत थे वहाँ पर असेंबली में स्पीकर, ठीक है। एक सौ चालीस का ancient capital of Chand, Chand ruler, Chand का पहले कहाँ था? चंपावत में था, ठीक है। एक सौ चालीस का ए हो जाएगा, ठीक है। चंद राजवंश था, कुणिंद राजवंश था, पवार राजवंश था, ये सारे राजवंश आपको पता होने, उत्तराखंड के इतिहास के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आप यूके टी ट्रिपल एस सी या ग्रुप सी की तैयारी करते आए हुए हैं, आप टच में हैं, तो आपके लिए बहुत लड्डू है ये पेपर, कुछ उसमें वो नहीं है। हाँ, जिनके लिए पहली बार जो देख रहे हैं उनके लिए ये सवाल थोड़ा विचलित कर सकता है। अब एक सौ इकचालीसवां देखते हैं। एक सौ इकचालीसवां सवाल है दयारा बुग्याल। बुग्यालों के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, झीलों के बारे में, पर्वतों के बारे में, ठीक है, उद्यानों के बारे में, ये सारे कॉमन क्वेश्चन हैं, ये टॉपिक से बनते हैं क्वेश्चन, ठीक है, इससे बाहर कभी नहीं आता। एक सौ इकचालीस का गया दयारा बुग्याल कहाँ है? रुद्रप्रयाग, टेहरी, उत्तरकाशी, चमोली। सबसे इजी क्वेश्चन है, टिप ऑफ द फिंगर होनी चाहिए, उत्तरकाशी में है दयारा बुग्याल, ठीक है। एक सौ बयालीस का क्या है? अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब कब हुआ था और किसने करा था अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब की शुरुआत, ये दोनों चीज़ें पता होनी चाहिए। तो अठारह सौ सत्तर में हुआ था बद्रीदत्त पांडे के द्वारा, ठीक है। एक सौ तैंतालीसवां क्वेश्चन है, the number of states situated on Indian coast line, भारतीय तटरेखा पर, ये इंडियन जीएस से आ गया, मतलब ज्योग्राफी से आ गया। वन फोर्टी थ्री का क्या है? ऑप्शन सी, नौ, नौ स्टेट है इंडियन कोस्ट लाइन, और इंडियन कोस्ट लाइन की लेंथ क्या है वो भी पता होनी चाहिए। एक सौ चवालीसवां क्वेश्चन, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट किसके द्वारा वो किया गया स्टार्ट? एक सौ चवालीस का क्या आंसर है? सी, आपको अटल बिहारी वाजपेयी। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल क्या है? ये जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटी हैं, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई को ये जोड़ने के लिए है, ठीक है। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल क्या है? ये रोड मैप है एक टाइप का, बड़ा सा, मतलब सारे जितने भी ट्रांसपोर्टेशन को ईज करने के लिए है, कनेक्टिविटी के लिए है, इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। एक सौ पैंतालीस का headquarter of central railway, central railway का हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली, मुंबई, इलाहाबाद, कोलकाता। तो इसका सबसे ईजी आंसर है मुंबई होता है इसका सेंट्रल रेलवे का, ठीक है। और रेलवे के कितने जोन होते हैं? सत्रह जोन होते हैं, और सत्रह जोन के आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो हेडक्वार्टर है वो याद होनी चाहिए। एक सौ छियालीस, which of the following city is situated on coast of Bay of Bengal, Bengal के कोस्ट पर कौन सी सिटी है? एक सौ छियालीस का क्या उत्तर है? देखिए एक सौ छियालीस का है सी, विशाखापट्टनम है, ठीक है। एक सौ सैंतालीस का नाथुला पास कहाँ है? नाथुला पास आपको पता होना चाहिए ये कौन से स्टेट में है नाथुला पास। एक सौ सैंतालीस का उत्तर है आपका देखिए बताइए डी, ठीक है, सिक्किम में है नाथुला पास, ठीक है। Which of following Indian state does not have boundary with Nepal? Bihar की बाउंड्री होती है, हिमाचल उत्तर प्रदेश की है, उत्तराखंड की है और हिमाचल की नहीं है, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा 148 का, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 149, the word Pakistan was coined by Mohammad Ali Jinnah, Rahmat Ali, Abdul Kalam Azad, Mohammad Iqbal. तो पाकिस्तान किसने बोला था आपको पता होना चाहिए, ये होना चाहिए 149 का रहमत अली ने बोला था, ठीक है। 150th question, who presented the first union budget of Indian, तो यानी पहला फाइनेंस मिनिस्टर कौन था, ये उसका क्वेश्चन है। तो वन फिफ्टी का है सी, आर के सनमुख चेट्टी, ठीक है। एक सौ इक्यावन, जी एस टी रेट्स कितने अप्लीकेबल है, क्या क्या रेट होते हैं जी एस टी के? बारह परसेंट होता है, अठारह होता है, छब्बीस होता है, जीरो परसेंट भी होता है क्या G S T? One fifty C का सी, हाँ जीरो परसेंट भी होता है, तो सी ऑप्शन जीरो पाँच बारह अठारह अट्ठाईस, ठीक है। एक सौ बावन का कैलाश सत्यार्थी किसके लिए अवार्ड मिला था? कैलाश सत्यार्थी को मी पी उसके लिए मिला था, किसके लिए? पीस के लिए मिला था, ठीक है, सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one fifty three, international court of justice कहाँ है? हेग में है, ठीक है। वन फिफ्टी थ्री का बी हो जाएगा। ये जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना दिवस और इनके हेडक्वार्टर आपको याद है। Indian prime minister Chandrashekhar belongs to which party? Chandrashekhar किस पार्टी से बिलोंग करते थे? ये करते हैं समाजवादी जनता पार्टी से, ठीक है। 155 writer of book ancient the accidental prime minister, तो राइटर इसके कौन है? 155 का बुक्स एंड ऑथर से आया क्वेश्चन, संजय बारू हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोग आपके इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके आने वाले एग्जाम यूबीटीआर के लिए। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही तो लाइक जरूर कीजिए, नए हैं सब्सक्राइब करिए और कोई डाउट होता है कमेंट कीजिए, ठीक है। और दोस्तों में शेयर जरूर करनी वीडियो। 156 का which Indian prime minister is known as father of Indian economic reform? Indian economic reform को किसको बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है नरसिम्हा राव को, ठीक है, क्योंकि इन्हीं के टाइम पर जो है नरसिम्हा राव के टाइम पर आ, क्या आया था, एक वो आया था, क्या होता है जिससे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और वो चीज़ें होती हैं, ठीक है। और लिबरलाइजेशन आई थी, प्राइवेटाइजेशन आई थी और ग्लोबलाइजेशन, एलपीजी वाली जो आई थी सन नाइन्टीज़ में था, ठीक है, जिससे कि विश्व एक उसमें अच्छी ट्रेडिंग वो हो सकते थे एक दूसरे कंट्री से। 157 का in the recent merger of bank Syndicate bank किससे, अभी हाल फिलहाल में आपने सुना होगा बैंकों का मर्जीकरण हुआ है, ठीक है, तो ये सिंडिकेट केनरा बैंक में आया हुआ है। The Indian made Covaxin against is manufacture, Covaxin किसने बना रखी है आपको पता होना चाहिए, किसने बनाई है? भारत बायोटेक ने बनाई है, Hindustan biotech, Bharat antibiotic, Hindustan antibiotic, तो भारत बायोटेक ने बना रखी है, ठीक है, इंडियन मेड वैक्सीन है। 159 who was the chairman of drafting committee of national education policy 2020, तो 159 का भी आपको पता है नए एजुकेशन पॉलिसी है, तो ए ऑप्शन है कि कस्तूरंगन, ठीक है। क्लोब किसके द्वारा मतलब निकलता है clove, plant, bark, seeds, flower buds या फ्रूट, किससे निकलता है? 160 का हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, फ्लावर बर्ड्स से निकलता है, ठीक है। एसआई यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी क्या है? हर्ट्ज है, सारी आपको पता नहीं। जूल किसकी एनर्जी है? वर्क की। वाट पावर की होगी। सेकंड किसकी होगी? टाइम की होगी, ठीक है। Which country has the longest boundary with India, कौन सी कंट्री है? चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान। तो आपको पता होना चाहिए कंट्री जो है बांग्लादेश सबसे ज़्यादा बाउंड्री शेयर करती है, ठीक है। One sixty three, one sixty three question देखिए, ये मैच द फॉलोइंग वाला है। गुरुद्वारा हमरी हमिंदरपुर साहिब, गुरुद्वारा बंगला साहिब, गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब, सबको पता है हेमकुंड साहिब सी में जाएगा, गुरुद्वारा बंगला साहिब आपका दिल्ली में है। तो बी का थ्री कौन सा है, और वो देखिए ऑप्शन में नीचे मैं खिसकाता हूँ इसको, बी का थ्री है और आपका ये इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका 163 का आपका आपने लगा लिया होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। बी का थ्री है, सी का टू है, डी का वन, ए का फोर, यानी अमृतसर में क्या है, गुरुद्वारा हम हमिंदर है साहिबा, ठीक है, और गुरुद्वारा बंगला साहिबा दिल्ली में है, गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब कहाँ है, चमोली में है, गुरुद्वारा मणिकर्णा साहिब कहाँ है, कुल्लू हिमाचल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से match the following, Bhimashankar, Mahakaleshwar, Mallikarjun, Somnath. Somnath temple आपको पता है गुजरात में है। डी का थ्री कौन सा ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, सी या डी में से एक कौन सा होगा। अब आपको ये बाकी और ऑप्शन क्लियर होनी चाहिए। तो 164 का एलिमिनेशन मेथड लगा रहे हैं हम यहाँ पर, एलिमिनेशन मेथड, तो 164 का डी हो जाएगा, ए का सेकंड यानी भीम शंकरा कहाँ है, महाराष्ट्र में है, और महाकालेश्वर कहाँ है, मध्य प्रदेश में, और मल्लिकार्जुन कहाँ है, ये है महाराष्ट्र में। सी का टू है और डी का थ्री है, ठीक है। एक सौ पैंसठ का देखिए, quote in national emblem Satyameva Jayate, Satyameva Jayate किससे ले रखा, कौन से उपनिषद से ले रखा, तो ये है ऑप्शन नंबर ए मुंडकानी उपनिषद से। One sixty six Ashwini month, Ashwini month को हिंदी में ये कौन से म, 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 अश्विन आषाढ़ बोलते हैं ना, एक सौ छियालीस सितंबर अक्टूबर को बोलते हैं, ठीक है। The one sixty seven the symbol rupee of design किसने रुपये का वो करा था, तो कोई मो-, मोदी थे या कौन थे, उदय कुमार संग जी थे, उनने उनको वो प्राइज़ भी मिला था उस टाइम पर। तो one sixty eight the four animal in national emblem कौन कौन से हैं, एलिफेंट है, बुल है, हॉर्स है, लायन है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका 168 का। 169 सर्वे भद्राणी पश्यन्तु मा कदिश्च दुख माप्यन्तु is the motto of which state, कौन से स्टेट का है, तो वो ये है आपका 169 का एक गोवा का है, ठीक है। The 170 the difference with Gandhi ji led Subhash Chandra Bose to resign in 1939 after leaving the Congress he formed a new party called.
तो गांधी जी और उसके बीच में कुछ विवाद हुआ था सुभाष चंद्र जी के, तो उनने फिर उसके बाद कौन सी पार्टी करी, फॉरवर्ड ब्लॉक। किसने करी थी स्थापना, ये है नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। एक सौ इकहत्तर question, on being arrested for quit India movement where was Gandhi ji, कहाँ रखा, कौन सी जेल में रखा गया था, तो ये आपको होना चाहिए आगा खान पैलेस जेल में रखा गया था। एक सौ बहत्तर the height of Statue of Liberty कितनी है, और अभी हमारा स्टैच्यू ऑफ न नहीं सॉरी यूनिटी का बात कर रहा है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की सबसे ऊंची वो है स्टैचू है वर्ल्ड की, 182 मीटर्स है, ठीक है। Dash is the capital of union territory of Lakshadweep, तो कावित्री है इसका, कल भी मैंने आपको अपनी हिंदी वाली जो सीरीज़ है उसमें बताया था 173 का ये। यूएसबी क्या है, यूनिवर्सल, ये कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन है, universal serial bus, C option है एक सौ चौहत्तर का। Full form of H T T P क्या है, hyper text transfer protocol, computer based question है, तो एक सौ पिछहत्तर का आपका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। एक सौ छिहत्तरवा क्वेश्चन देखते हैं, hook pass term belongs to which sport, hook pass कौन से स्पोर्ट्स से, स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आएगा आपका ये, उसके लिए यूबीटीआर के लिए भी, तो बास्केटबॉल, ठीक है। कितने खिलाड़ी होते हैं ये भी पता होना चाहिए, पाँच खिलाड़ी होते हैं बास्केटबॉल में, ठीक है। और बेसबॉल में भी पता होना चाहिए नौ खिलाड़ी होते हैं, हॉकी में कितने होते हैं और फुटबॉल में कितने होते हैं, ये सबको पता होना चाहिए। ग्यारह होते हैं उसमें, हॉकी में भी ग्यारह। एक सौ सतहत्तर the term butterfly strokes, butterfly stroke कौन से गेम के लिए यूज होता है, आपको पता है स्विमिंग के लिए यूज होता है, ठीक है, पहला ऑप्शन हो जाएगा। और एक सौ वन सेवेंटी सेवन का ए हो जाएगा। और वन सेवेंटी एट को देख लेते हैं, the teacher has been glorified by phrase friend philosopher and guide because, तो वन सेवेंटी एट का है A option, he has to play vital roles in, ठीक है। अभी टीचिंग और उसके क्वेश्चन आ गए हैं आपके, क्योंकि जो पेपर जिसके लिए था उसके क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे। तो teacher role at higher education level क्या है, इसका ऑप्शन है B, promote self learning in student, ठीक है। एक सौ अस्सी का क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रेजेंट एनुअल एग्जामिनेशन सिस्टम, जो अभी एनुअल एग्जाम होते हैं वो किस पर बेस्ड है, तो सारे ऑप्शन सही हैं, रोट लर्निंग है, does not promote good study, ये, ये इसमें कुछ खामियां हैं तो उसके ऑप्शन देख के आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद है लिस्ट, ये कुछ क्वेश्चन बड़ा आ गया है, कोड वाला है, इसको जूम आउट करते हैं, तो ऑप्शन देख लीजिए और पढ़ लीजिए। 181 क्वेश्चन का आंसर देखिए आप, इसमें आंसर की के अकॉर्डिंग डी ऑप्शन है, ठीक है, 181 का 1, 3 एंड 6 इज करेक्ट, जो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 182, effectiveness of teaching has to be judged in terms of learning outcomes के बेस पर जज करेंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। 183, in two sets given 1 and 2 provide for basic requirement for success, match the two sets and indicate your answer by following, ठीक है। तो ये है आपका सेट, ये फिर से मैच द फॉलोइंग है, इसका जूम आउट करते हैं, क्वेश्चन आपको दिख रहा है मेरे हिसाब से दिख रहा होगा, तो आप ये देखिए discussion lecture method of teaching है, उसके बाद उसको मैच कराना है। 183, 183 का राइट ऑप्शन है ए, सी हो जाएगा, ठीक है, सी 183 का सी हो जाएगा, ठीक है। अब ये इसमें देखिए क्या है, थोड़ा हम अब इसको कर लेते हैं जूम इन। लेक्चरिंग में क्या है, लेक्चर में एक टाइप से ए का थ्री हो जाएगा। कंटेंट डिलीवरी एक ल्यूसिड लैंग्वेज में, बी का फाइव है, डिस्कशन इन ग्रुप का क्या है, थीम बेस्ड इंटरेक्शन हो जाएगा। सी का टू है, ब्रेन स्टॉर्मिंग है, प्रोडक्शन और लार्ज नंबर है। डी का वन है, स्मॉल स्टेप प्रेजेंटिंग फीडबैक, ठीक है। Now one eighty fourth question आते हैं, इंपॉर्टेंट एलिमेंट देखना है एड्रेसिंग स्टूडेंट इन क्लासरूम, क्या इम्प्रूवमेंट, वन एटी फोर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आपकी वॉइस जो है जब आप लेक्चर दे रहे हैं तो सही होनी चाहिए, बी हो जाएगा। वन एटी फाइव का what is meant by term curriculum, curriculum से आप क्या संबंधित करते हैं, करिकुलम यानी पाठ्यक्रम होता है, तो ऑर्गेनाइज्ड होल ऑफ लर्निंग, पूरी लर्निंग का जो साल भर का है वो गोल के अनुसार सेट करना। वन एटी फाइव का B. One eighty six listening to a lecture is basically क्या है, लिसनिंग क्या है, वन एटी सिक्स का एक इन्फॉर्मेटिव लिसनिंग होती है, इंफॉर्मेशनल लिसनिंग है, ठीक है, वो कोई इन्फॉर्मेशन दे रहा है हम उसको सीख। One eighty seven which theory of learning has been found that knowledge of internal process is crucial to understanding of learning, तो वन एटी सेवन का क्या हो जाएगा उत्तर, वन एटी सेवन का हो जाएगा ए, कॉग्निटिव थ्योरी, ठीक है। ये कुछ रीजनिंग से क्वेश्चन है, ए फिर B C D E F G H, चार का गैप, फिर इसी तरीके से गैप करते हैं, इसको सॉल्व कर लीजिए। वन एटी एट का इसका आंसर हो जाएगा वन एटी एट का डी वाई आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सी फिर डी फिर यहाँ से ई वाला आएगा, तीन के तीन ऑप्शन है, फिर के जे के एल एम एम आएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा वन एटी नाइन का ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। If one ninety, if PAT का कोड ये है then how will you code A, तो पी ए टी यानी ए को बी सी का कोड दे रखा है, नेक्स्ट पी को क्यू आर दे रखा है, ठीक है, तो how will you code G R. तो ये देखिए इसको बहुत इजी क्वेश्चन होता है, इसमें घबराने वाली बात नहीं होती है। पी क्यू आर है तो एच एच आएगा, एच से स्टार्ट होगा, ठीक है, फिर ए है तो बी सी आएगा, ठीक है, एच से स्टार्ट होगा बी सी आएगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वन नाइन्टी का। आप सॉल्व कीजिए इसको, थोड़ा समय लगता है इसको करने में, लेकिन हो जाते हैं आराम से, ए हो जाएगा इसका ऑप्शन। वन नाइन्टी वन का देखिए, ये भी फिर कोडिंग डिकोडिंग से आ गया क्वेश्चन। वन नाइन्टी वन का अगर ये स्टैंड इसके लिए स्टैंड होता है तो ये डेट इसके लिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा एक सौ इक्यानवे का A option. One ninety two the select the analogous lamp is related to darkness, यानी अपोजिट है, तो illness, medicine, water, thirst, fatigue. Lamp से डार्कनेस दूर होती है, वैसे फैटीग से एक्सरसाइज, वाटर से थर्स्ट दूर होगी, तो वन नाइन्टी टू का बी हो जाएगा, ठीक है। Potato is related to carrot in the way radish is related to देखिए अब ये क्या इसका लॉजिक है 193 का डी ऑप्शन हो जाएगा ग्राउंड नट, ठीक है। ये ज़मीन के अंदर होते हैं सारे, बाकी ये सब ऊपर होते हैं, ठीक है। 194 देखिए आठ अट्ठाईस हो गया और दो सत्ताईस, तो ये क्या है आप सिंपली देखिए आठ जो है दो का क्यूब है और यहाँ तीन का क्यूब है, ये अट्ठाईस है यहाँ, ठीक है। अब यहाँ देखिए यहाँ क्या आएगा, तो ये आपका पाँच का स्क्वायर प्लस दो तीन है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा 194 का आपका 194 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 85 आएगा, ठीक है। आंसर की में एक्स एंड वाई ब्रदर हैं, सी और डी सिस्टर है, X is son is D, तो हाउ इज़ रिलेटेड, इसको फिर से आप वो कर लेंगे, एक्स वाई ब्रदर हैं आपस में, तो इसको C and D, C and D ये सिस्टर हैं, तो ये X son is D is brother, तो इसका सन जो है डी इसका ब्रदर है, तो इन दोनों का आपस में क्या होगा रिलेशन, तो ये आप डायग्राम से, एरो डायग्राम से कर सकते हैं, तो अंकल होंगे, ठीक है, ये ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये 195 क्वेश्चंस का सेट था इसमें। तो इसी तरीके से आपको ये इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो हम प्रोवाइड कर देंगे। तो इसी पैटर्न पर आपका जो है यूबीटीआर का प्रश्न भी होगा, बस ये है कि इसमें थोड़ा रीजनिंग नहीं आएगी और जो है आपका बाकी हिंदी हो गया और जो आपने उत्तराखंड के क्वेश्चन देखे और जो इंडिया जीके से देखे, ज्योग्राफी हिस्ट्री के क्वेश्चन आए थे, करंट के क्वेश्चन थे, ठीक है, इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन थे और डेट्स के क्वेश्चन थे, स्पोर्ट्स वाले क्वेश्चन थे, कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन थे। तो इसी टाइप से आपका पेपर टू जो सौ नंबर का है उत्तराखंड नर्सिंग के लिए इसी टाइप से बनेगा। हम इसी टाइप से और मॉडल प्रश्न आपके लिए लेके आएंगे। आपका सपोर्ट बना रहे। धन्यवाद।